नमस्ते दोस्तों, केम छो मजामा। मैं Sanjay New Terrece Gardening and vlog channel पर आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको Parsulen और Portulaca दोनों के बारे में जानकारी दूंगा। बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है ये, बारिश में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है और इजी टू ग्रोइंग प्लांट है। आप इसको बहुत इजीली छोटी से छोटी कटिंग भी इसकी चल जाती है बहुत आसानी से। तो इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा और कटिंग कैसे लगाते हैं वो भी बताऊंगा। तो मेरे वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो तो please like, comment and subscribe कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको मेरे पास कौन कौन से वैरायटी है वो दिखा देता हूँ। ये Parsulen में एक है वाइट और एक ये पिंक है। देखिए कितनी खूबसूरत है। और moss rose में मेरे पास कम से कम सात आठ कलर वैरायटी है। ये देखिए, ये कितनी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है और देखिए कितनी सारी कलियां बनी हुई इसमें, फ्लावर भी देखिए आप। तो इसकी कटिंग मैंने कम से कम एक डेढ़ महीना पहले ये तैयार किया है कटिंग से। तो इसमें फ्लावरिंग अब स्टार्ट हो गई है और बहुत ही ज़्यादा फ्लावर आते हैं। और ये ये दूसरा कलर है, ये टमाटो कलर है। ये कटिंग लगाया मैंने बीस दिन हुआ है, तो इसमें अब फ्लावरिंग धीरे धीरे स्टार्ट हो रही है देखिए। और बर्ड्स भी सारी सारे ब्रांचेस पे कलियां आ रही है, ऐसा नहीं कि कोई भी ब्रांचेस खाली हो। ये देखिए, मैंने सब वेस्ट मटेरियल में ही लगाया हुआ है सारा moss rose और Portulaca का। और तीसरा है ये वाइट और पिंक मिक्स में। ये देखिए, इसमें भी अब फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है। इसमें मैंने पंद्रह बीस दिन हुए सब साथ में ही कटिंग लगाई थी, एक दो दिन एक दो दिन आगे पीछे है। और ये येलो, इसमें भी देखिए, देख सकते हो आप सब में कितनी सारी कलियां बनी हुई है। और ये वाइट है यहाँ पे, ये देखिए वाइट की कटिंग थोड़ी लेट लगाई थी मैंने, तो इसमें अभी धीरे धीरे कलियां बनना स्टार्ट हो रही है। एक दो फ्लावर आते हैं अभी तो।
और यहाँ पे पिंक है सिंगल पेटल वाला, ये देखिए इसकी भी मैंने कटिंग लगाई थी, इसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। इसमें बहुत ही जल्दी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। आप लगाते हो कटिंग एक हफ्ते में तो इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। एक और कलर है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये पिंक डबल पेटल वाला। तो मैं सारे गमले में भी ऐसे ही कर देता हूँ कि मेरा जितना भी गमला है, मुझे जो अच्छा लगता है जिस गमले में लगाना, तो उस गमले में मैं क्या करता हूँ, ऐसे moss rose की कटिंग लगा देता हूँ। आप अलग से नहीं लगाना चाहते हो तो भी गमले के किनारे किनारे एक दो कटिंग लगा दीजिए, पूरा गमला ऐसे धीरे धीरे करके बढ़ जाता है। देखिए ये, और बहुत ही खूबसूरत दिखता है ये। यहाँ पे देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये मैंने जो आगे प्लांट लगाया था उसी में देखिए एक कटिंग लगाई थी। तो ये देखिए, ये बहुत इजी टू ग्रोइंग प्लांट है और बहुत बहुत तेजी से बढ़ता है। आप कहीं से भी इसकी छोटी से छोटी कटिंग ला के लगा दोगे, एक इंच की कटिंग होगी तो भी इसकी कटिंग चल जाती है, हंड्रेड परसेंट इसकी कटिंग चल जाएगी। अगर आप उस ये कटिंग मर जाए तो आप वहाँ से थोड़ा काट के फिर दोबारा वही कटिंग को लगा दीजिए, फिर चल जाती है। तो चलिए आज मैं दिखाता हूँ कि मैं किस तरह इसको लगाता हूँ, कैसे मिट्टी बनाता हूँ इसकी। देखिए मेरे पास कम से कम नौ दस नौ कलर है। ये देखिए, ये मैं कुछ कटिंग लेके आ गया हूँ। ये Parsulen की है और ये Portulaca, दोनों सेम प्रोसेस से ग्रो होते हैं, कोई फर्क नहीं है, दोनों की केयर भी एक जैसी है। तो इसके लिए देखिए मैंने प्लास्टिक का गमला लिया है, इसी में कटिंग ग्रो करना बताऊंगा आपको कि किस तरह ग्रो करनी है। तो मैंने देखिए इसमें क्या है, रिवर सैंड जो आती है ना कंस्ट्रक्शन में यूज़ करते हैं वो ली है नॉर्मल सी, ये देखिए। और थोड़ी सी मतलब इसमें जो गार्डन सॉइल आती है वो मिला दी है। मैं कम से कम थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल है और सेवेंटी परसेंट के आसपास रिवर सैंड है। जिसमें क्या है, रूट बहुत जल्दी निकल आती है रिवर सैंड में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता उसको, कम से कम दो तीन दिन में तो रूटिंग स्टार्ट हो जाती है। ऐसा वाला सॉइल मिक्स आप तैयार करोगे तो। तो मैं तो मैं क्या करता हूँ, ऐसे कभी कभी ऐसे लगा देता हूँ, कभी क्या मटके में ही लगा देता हूँ। अगर आपके पास अलग से नहीं है प्लांटर तो आप कोई गमला हो आपका पुराना, उसी में भी कटिंग लगा सकते हो।
तो आप कटिंग लगाने के लिए रिवर सैंड का इस्तेमाल कीजिए। और बारिश में भी ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। आप देख सकते हो मेरे यहाँ कितने ज़्यादा फ्लावर, ऐसा ज़रूरी नहीं कि गर्मियों में भी फ्लावरिंग करता है, ये बारिश में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो इसको आपको कुछ नहीं करना, ये कटिंग हो, इसकी छोटी छोटी कटिंग इसको लेके बस ऐसे उंगली करके ऐसे बस हल्के हाथों से ऐसे दबा देना है। ऐसे कटिंग लीजिए और अच्छे से प्रेस करके दबा के ऐसे ऐसे करके आपको एक एक करके सारी कटिंग ऐसे लगा देनी है। और इसको बस इसी तरह आप सारी कटिंग लगा दीजिए। आप चाहे तो इसकी मिट्टी बना के भी इसको लगा सकते हो। आपकी इसकी मिट्टी बनाने के लिए नॉर्मल गार्डन सॉइल आती है, वो सिक्सटी परसेंट के आसपास ले लीजिए और थर्टी परसेंट के आसपास रिवर सैंड मिला दीजिए और टेन परसेंट ही खाद मिलाइए। ज़्यादा खाद मत मिलाइए, इसको खाद की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। टेन परसेंट के आसपास ही आप खाद मिलाइए और ऐसा करके इसका सॉइल मिक्स बना के उसी में आप कटिंग लगा सकते हो, तो भी ये बहुत अच्छे से चल जाएगी। आप इसका सॉइल मिक्स बना के कटिंग लगाओगे तो क्या है, आपको इसको रिपोर्ट करना नहीं पड़ेगा। ये तो मैं आपको दिखाने के लिए इसी में लगाई कि इस तरह भी आप ग्रो कर सकते हो। इसमें क्या है कि रूट बहुत जल्दी आ जाती है और इसमें क्या कटिंग खराब होने के चांस नहीं होते। रिवर सैंड रहती है तो एक बार रूट आ जाए उसके बाद कटिंग आपकी खराब नहीं होती। जो नॉर्मल गार्डन सॉइल रहती है उसमें हम लगाते हैं तो कभी कभी क्या क्या ज़्यादा पानी हो जाता है तो कटिंग थोड़ी नीचे से गल जाती है, फिर उसको काटना पड़ता है, फिर दोबारा लगाना पड़ता है। और इसमें क्या कटिंग गलती नहीं है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है आपको इस मेथड से। नॉर्मल सी आप रिवर सैंड जो आती है कंस्ट्रक्शन वाली वो यूज़ करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। इसमें क्या आपकी कटिंग भी नहीं गलेगी, ख़राब भी नहीं होगी। बस आप नीचे वाली चार पांच पत्तियां हटा के कटिंग को सारी कटिंग इस तरह लगा दीजिए। लगा के पानी देके इसको रख दीजिए, जहां इसको कम से कम दो तीन घंटे की धूप लाए धूप मिल जाए। आपको एक बात का ध्यान रखना है, इसको शेड में नहीं रखना है, धूप में ही रखना है। इसकी कटिंग धूप में ही चलेगी और ये प्लांट भी धूप मिलेगी उसको कम से कम चार पाँच घंटे की, तभी ये अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। शेड में रहेगा तो ये फ्लावरिंग नहीं करेगा। तो बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है, तो आप इसको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, comment and subscribe कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Okay friends, bye.